एवरीवन, आज डेट है 5 दिसंबर 2023, रात के 9 बजे वाले टेस्ट में आप सबका स्वागत करता हूं। आज का जो टॉपिक है वो बायोलॉजी से लिया गया और टॉपिक का नाम है जीव विज्ञान की शाखाएं एवं उपशाखाएं। इसके टोटल अभी आपको 28 प्रश्न मिलेंगे, आपको हल करना है। ये 28 अति महत्वपूर्ण प्रश्न है जो बार बार एग्जाम में आते हैं, तो आपको ये बनाना है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इसका पीडीएफ अगर पाना हो तो हमारे TELEGRAM CHANNEL का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाकर ज्वाइन कर लें। ये मैं जितना भी टॉपिक वाइज टेस्ट लूंगा आप इसको अच्छे ढंग से बनाएंगे, क्योंकि इसमें वही क्वेश्चन लिया जाता है जो आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण हो। और बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी हो, होते हैं जो कि बुक से लिया जाता है, एनसीईआरटी के बुक से लिया जाता है, तो आप इस टेस्ट को इग्नोर नहीं करेंगे, इस टेस्ट को अच्छे से देंगे। चलिए आज के टेस्ट की शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर बायोनॉमी, दूसरा है पैथोलॉजी, तीसरा है एंथोलॉजी और चौथा है फ्रेकोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे पहला प्रश्न, फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? इसी में इस टाइप के क्वेश्चन रहेंगे कि किस कौन सा अध्ययन किससे रिलेटेड है, या फिर कोई चीज़ का हम सब पालन करते हैं, फॉर एग्जांपल मधुमक्खी पालते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, तो इसमें इस टाइप के आपके प्रश्न मिलेंगे। तो पहला का आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर एंथोलॉजी। दूसरा है जीवों के अनुवांशिक लक्षणों तथा उनकी वंशागति का अध्ययन क्या कहलाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पेडोलॉजी, दूसरा है मैमोलॉजी, तीसरा है सर्पेटोलॉजी और चौथा है जेनेटिक्स। अटेम्प्ट करेंगे दूस-, दूसरा प्रश्न, तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा option number 4 genetics. Genetics is the right answer. Option number third, मृदा, मृदा निर्माण, मृदा के प्रकार इत्यादि का अध्ययन किससे किया जाता है? मृदा मतलब मिट्टी होता है, सॉइल जिसको बोलते हैं। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पेडोलॉजी, दूसरा है बायोनिक्स, तीसरा है बीनोनोमी, चौथा है सेरोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे तीसरा नंबर, तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा पेडोलॉजी या पीडोलॉजी, ठीक है। चौथा है पक्षियों का अध्ययन किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मेलिकोलॉजी, दूसरा है एग्रास्टोलॉजी, तीसरा है ऑर्निथोलॉजी और चौथा है पैथोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे चौथा प्रश्न, पक्षियों का अध्ययन किससे संबंधित है? तो चौथा का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर ऑर्निथोलॉजी, ठीक है, ornithology is the right answer. Option number 5, entomology का संबंध किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कीटों का अध्ययन, दूसरा है सांपों का अध्ययन, तीसरा है रुधिर का अध्ययन, रुधिर मतलब ब्लड होता है, और चौथा गलत ऑप्शन आ गया है टेटोलॉजी, ये तो खुद ही लॉजी है। तो ये तीन ऑप्शन में आपको बताना है। पांचवा का सही आंसर क्या होगा? एंटीमोलॉजी का संबंध किससे है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन 4 को आप ऐसे ही एलिमिनेट कर दें, 1 2 और 3 नंबर ऑप्शन में बताइए कौन सा सही होगा। तो 5 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर कीटों का अध्ययन। 6 है जीवाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर वायरोलॉजी, दूसरा हर्पेटोलॉजी, तीसरा है बैक्टीरियोलॉजी और चौथा है ऑर्निथोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे जीवाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है।
तो सिक्स का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर बैक्टीरियोलॉजी। जीवाणु का अंग्रेजी में क्या वर्जन होता है? बैक्टीरिया, और बैक्टीरिया से बना बैक्टीरियोलॉजी। लॉजी मतलब सिर्फ होता है जानना, अध्ययन करना, ठीक है। प्रश्न संख्या सातवां, ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर रुधिर का अध्ययन, दूसरा है कैंसर व संबंधित ट्यूमर का अध्ययन, तीसरा है अस्थियों का अध्ययन और चौथा है मत्स्य की संरचना का अध्ययन। मत्स्य मतलब मछली होता है, ठीक है। ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है यह आपको बताना है। तो सेवन का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर अस्थियों का अध्ययन यानी हड्डियों का अध्ययन। आठवां है विषाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पैथोलॉजी, दूसरा है हर्पिटोलॉजी, तीसरा है टेटोलॉजी और चौथा है वीरियोलॉजी कर दीजिएगा इसको, ठीक है। जल्दी से बताएंगे विषाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है। तो एट का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर वायरोलॉजी, ठीक है। मैं ठीक कर देता हूं इसको, virology is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, मायोलॉजी का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर उपास्थि से संबंधित अध्ययन, दूसरा है सांपों का अध्ययन, तीसरा है घास से संबंधित अध्ययन और चौथा है मनुष्य की पेशियों का अध्ययन। अटेम्प्ट करेंगे नौवां प्रश्न, मायोलॉजी का संबंध किससे है यह आपको बताना है। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर मनुष्य की पेशियों का अध्ययन। दस है कैंसर व संबंधित ट्यूमर का अध्ययन किससे होता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर एग्रोस्टोलॉजी, दूसरा है लिथोट्रिप्सी, तीसरा है ऑन्कोलॉजी और चौथा है ट्राफोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे दसवां प्रश्न, कैंसर व संबंधित ट्यूमर का अध्ययन किससे होता है यह आपको बताना है। तो दस का सही आंसर हो जाएगा तीसरा number oncology. Oncology is the right answer. प्रश्न संख्या ग्यारह, मधुमक्खी पालन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर फ्लोरिकल्चर, दूसरा है पोमोलॉजी, तीसरा है पीसी कल्चर और चौथा है एपीकल्चर। अटेम्प्ट करेंगे ग्यारहवां प्रश्न। ये क्वेश्चन बहुत बार आपके एग्जाम में आ जा, आया है, बहुत बार आया है ये वाला। तो इलेवंथ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर एपीकल्चर। ट्वेल्व है पीसी कल्चर में किसका पालन किया जाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पक्षी पालन, दूसरा है वन संवर्धन, तीसरा है फसलों की खेती और चौथा है मछली या मत्स्य पालन। अटेम्प्ट करेंगे पीसी कल्चर में किसका पालन किया जाता है ये आपको बताना है। तो ट्वेल्व का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर मछली पालन या मत्स्य पालन। क्वेश्चन नंबर तेरह, अंगूर उत्पादक का संबंध किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर एग्रीकल्चर, दूसरा है विटीकल्चर, तीसरा है मोरिकल्चर और चौथा है एग्रोनॉमी। अटेम्प्ट करेंगे तेरहवां प्रश्न, अंगूर उत्पादक का संबंध किससे है ये आपको बताना है। तो तेरह का सही आंसर हो जाएगा दूसरा number viticulture. Viticulture is the right answer. चौदह है एवीकल्चर का संबंध किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जलीय जीव, दूसरा है कच्चा रेशम, तीसरा है जैतून का उत्पादन, चौथा है पक्षी पालन। अटेम्प्ट करेंगे एवीकल्चर का संबंध किससे है?
तो चौदह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, पक्षी पालन। पक्षी पालन is the right answer. Number पंद्रह, रेशम कीट पालन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर सेरीकल्चर, दूसरा है एवीकल्चर, तीसरा है ओलीकल्चर और चौथा एग्रोनॉमी। अटेम्प्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, रेशम कीट पालन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है, यह आपको बताना है। तो पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर सेरीकल्चर। सिक्सटीन है मोरी कल्चर में किसकी खेती की जाती है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर घोंघा का संवर्धन, दूसरा है व्यापार हेतु सीपों में कृत्रिम प्रजनन, तीसरा है वन संवर्धन और चौथा है सहतूत की खेती। अटेम्प्ट करेंगे सोलहवां प्रश्न, मोरी कल्चर में किसकी खेती की जाती है, यह आपको बताना है। तो सोलह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर सहतूत की खेती। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह, सेवनटीन नंबर, जैतून का उत्पादन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर हेलीकल्चर, दूसरा है मेरीकल्चर, तीसरा है पोमोलॉजी और चौथा है ओलीकल्चर। अटेम्प्ट करेंगे सत्रहवां प्रश्न, तो सत्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर ओलीकल्चर। अठारह है जेनेटिक्स का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर वसांगति, दूसरा है पक्षी, तीसरा है पर्यावरण और चौथा है जीवाश्म। अटेम्प्ट करेंगे अठारहवां प्रश्न, जेनेटिक्स का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो अठारह का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर वसांगति। क्वेश्चन प्रश्न संख्या उन्नीस, विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर इथनोलॉजी, दूसरा इथनोग्राफी, तीसरा इथनोलॉजी और चौथा है एथिक्स। इथोलॉजी है तीसरा नंबर। अटेम्प्ट करेंगे उन्नीसवां प्रश्न, तो उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर इथनोलॉजी। बीस है जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर बायोनिक्स, दूसरा है बीनोनोमिक्स, तीसरा है बायोनोमी और चौथा है बायोमेट्री। अटेम्प्ट करेंगे बीसवां प्रश्न, तो बीस का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला number bionics. Bionics is the right answer. प्रश्न संख्या इक्कीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर, दूसरा है फसलों की खेती एग्रोनॉमी, तीसरा है सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर और चौथा है फलों की खेती पोमोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे इक्कीसवां प्रश्न, तो इक्कीस का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर, ये गलत है, बाकी एक, दो और ऑप्शन नंबर चार सही है, इसको आप याद भी रखेंगे। बाईस है निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर एपीकल्चर मधुमक्खी पालन, दूसरा है सेरीकल्चर सिल्क वॉर्म, तीसरा है पीसीकल्चर लाख का कीड़ा और चौथा है हॉर्टिकल्चर फूल। अटेम्प्ट करेंगे बाईसवां प्रश्न, तो 22 का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर, पीसी कल्चर लाख का कीड़ा से संबंधित नहीं है। पीसी कल्चर में हम सब मछली पालते हैं यानी मत्स्य पालते हैं, ठीक है। Question number twenty three, next question देखते हैं। कीट संवर्धन क्या है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, दूसरा है जंतुओं के अध्ययन करने का विज्ञान, तीसरा है मछलियों के अध्ययन करने का विज्ञान और चौथा है कीटों को मारने का विज्ञान। अटेम्प्ट करेंगे तेईसवां प्रश्न। तो तेईस का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान। चौबीस है वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म क्या होता है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर टेप वर्म, दूसरा है सिल्क वर्म, तीसरा है थ्रेड वर्म और चौथा है अर्थ वर्म। अटेम्प्ट करेंगे चौबीसवां प्रश्न। तो चौबीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर अर्थ वर्म, ठीक है, earth worm is a right answer. Question question number twenty five, genetics निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मेंडल का नियम, दूसरा है जैव विकास, तीसरा है डीएनए की संरचना और चौथा अनुवांशिकता और विचरण। अटेम्प्ट करेंगे पच्चीसवां प्रश्न। जेनेटिक्स निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है ये आपको बताना है। तो 25 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर अनुवांशिकता और विचरण। 26 है हाइड्रोपोनिक्स क्या है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मृदा विहीन पादप संवर्धन, यानी ऐसा पौधा जो कि मृदा विहीन है, मतलब उसमें मृदा नहीं है फिर भी वो पौधा बढ़ रहा है। दूसरा है पादप में कलम लगाना, तीसरा है सब्जियों का अध्ययन और चौथा है जल संरक्षण। बहुत लोग ने ये मत समझ लीजिएगा कि पेड़ पौधे में कलम लगा रहे हैं, पेन, वो नहीं है। पेड़ पौधे की जो छटाई की जाती है उसका कलम तैयार किया जाता है जिससे पौधे काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं, तो उसी को बोलते हैं पादप में कलम लगाना। फिलहाल 26 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर। हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो मृदा विहीन पादप संवर्धन। मैं एक शॉर्ट वीडियो में हाइड्रोपोनिक्स के बारे में ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं, आप जाकर देख सकते हैं वीडियो।
ये आज के टेस्ट का आखिरी दो क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना क्या कहलाता है? मतलब सांपों के विषय में। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर सर्पेटोलॉजी, दूसरा है ऑर्निथोलॉजी, तीसरा है हर्पेटोलॉजी और चौथा इक्विथोलॉजी। अटेम्प्ट करेंगे सत्ताईसवां प्रश्न। तो सत्ताईस का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर सर्पेटोलॉजी। अट्ठाईस है लेक्सोकोग्राफी का संबंध है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मानव शरीर की संरचना से, दूसरा है शब्दकोश के संयोजन से, तीसरा है गुप्त लिखावट से और चौथा है चित्र और मॉडल के द्वारा पढ़ने से। अटेम्प्ट करेंगे अट्ठाईसवां प्रश्न। लेक्सोग्राफ लेक्सोकोग्राफी का संबंध किससे है ये आपको बताना है। तो 28 का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर शब्दकोश के संयोजन से। तो ये था आज का टॉपिक जिसमें हम सब बायोलॉजी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक किए जिसका नाम था जीव विज्ञान की शाखाएं एवं उपशाखाएं। इसमें हम सब कुछ क्वेश्चन देखे जो कि एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। ऐसे हम सब बहुत सारे टॉपिक वाइज कर लेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और पहले सारा इंपॉर्टेंट वाला करेंगे जिस जिससे आपका प्रश्न बनेगा ही बनेगा एग्जाम में, इवन बिहार दरोगा और Bihar SSC के एग्जाम में। तो प्लीज़ आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा एक बार और याद जरूर कर लेंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care and God bless you to all.